Good-nulling students, आज हम करेंगे हमारा chapter number 14, chapter number 14 क्या है हमारा linear equation linear equation क्या होती है, जिसकी highest degree क्या हो, 1 हो, ऐसी equation, equation का मतलब क्या जिसमें equal का sign हो जैसे 2x is equal to 4, इसकी degree, degree मतलब जो variable है उसकी power, उसकी power highest क्या हो, 1 हो क्या बोला है equation तो क्या होता है जिसमें equal का sign हो एक variable हो equation क्या होता है जिसमें एक variable हो variable क्या होता है English के alphabet English के alphabet क्या होता है variable equation होती है जिसमें एक variable हो और equal का sign हो linear equation क्या होती है आपके जिसकी जो variable है उसकी सबसे जो degree है वो क्या हो 1 हो जैसे 4y प्लस 5 is equal to 0 इसमें variable क्या है y इसकी पावर क्या है 1 क्लियर है फॉर्स्ट आस्के और से शुरू कर लेते हैं ठीक है पहले क्या चीज है आपके पास खली ध्यान क्या रखना आस्के और से लिए यह प्लस इक्वल से उदर जाएगा तो माइनस माइनस उदर जाएगा तो प्लस मल्टिप्लाइ उदर जाएगा तो डिवाइड और डिवाइड उदर जाएगा तो क्या होता है multiply, जैसे first ask yourself है, first ask yourself, ठीक है, first question है, solve 2x by 4 minus x by 5 is equal to 1, ठीक है, पहले क्या लोगे आप, LCM लेंगे, LCM क्या हो जाएगा, 4 और 5 का, 20, यहाँ 5 से multiply गी, तो यहाँ भी 5 से multiply करोगे, 10x minus, यहाँ 4 से की, तो यहाँ भी 4 से, minus 4x is equal to 1, minus करोगे, 6x by 20 is equal to 1, x is equal to क्या जाएगा, 20 by 6, 2 के table से cancel किया, क्या जाएगी x की value, 10 by 3, 2, 10 जा 20, 23 जा 6, x की value क्या है, आपका answer है, solve का मतलब क्या है, कि इसको solve करना, इस equation को, इसका मतलब जो variable है उसमें, उसकी value निकाननी है, आपको, second है आपका, solve, x की value निकाननी है, 7x plus 2 by 2 is equal to 5 plus x by 7, जो x है, जो variable है, उसको एक साइड ले हूँ मैं, क्या जाएगा, 7x plus 2 by 2 minus x by 7 is equal to 5, LCM लिया क्या आएगा LCM, 14, इस पूरे को 7 से multiply करूंगी, 7, 7s are, 49x plus 14, minus, इसको किस से multiply करूंगी, 2 से, 2 से multiply किया, 2x is equal to 5, 47x में से 2x minus किया, तो 47x is equal to 5 multiply 14, और ये plus का 14 था, plus का 14, equal to 5 multiply 14, ठीक है, क्या है आपके पास, 47x plus 14 is equal to 5 multiply 14, multiply कहाँ चला गया, divide कहाँ चला गया, हम multiply में, क्या आजाएगा आपके पास, 47x plus 14 is equal to multiply किया, 5, 4s are 22, carry 5, 6, 7, क्या जाएगा, 70, 47x is equal to 70, ये plus का इदर जाएगा, तो minus में जाएगा, 47x is equal to minus किया, तो क्या जाएगा, 56, 46, x is equal to क्या जाएगा, 56 by 47, 47 multiply में है, कहाँ चला जाएगा, divide में, एक number और एक variable के बीच में sign क्या होता है, multiply का, पहले ही, इस चीज़ को मैं यहाँ लेकिया ही, minus में, LCM लेके solve कि, divide multiply में चला गया, plus minus में चला गया, multiply, divide में चला गया, clear, question number 3 यह आपके पास, आपको find the value of x की value निकालनी है, x minus 3 is equal to दे रहा है, x minus 3 minus x by 4, divide में है, divide को multiply में ले जाओ, x minus 3 is equal to 3 minus x, यह divide में था, 4 multiply में लेगी, अंदर multiply की, 4x minus 4, 3 is equal to 3 minus x, 4 पहले इस से multiply हुआ, minus का sign फिर इस से multiply हुआ, ठीक है यहां तक, minus का x है, इदर आएगा तो किसमें आएगा, plus का x, 3, minus का है, इदर जाएगा, तो किसमें जाएगा, plus में, minus इदर आएगा, तो plus, यह minus उदर गया, तो plus, यह आगया, 5x is equal to 15, x is equal to 15 by 5, क्या जाएगी x की value आपकी, 3, clear है, multiply में 5 कहां जाएगा, divide में जाएगा, divide गर होगे तो क्या हैगा, answer 3, next है आपका, question number 4, 4 क्या कहता है, 3 by x plus 1 is equal to 5 by 7, x plus 1, इसकी value निकानी है, find the value of x, cross multiply करोगे, cross multiply की, क्या हो जाएगा, 3 multiply 7 x plus 1 is equal to 5, multiply x plus 1, अंदर किया, 7 threes are 21, plus में 1 threes are 3, 5 x plus में 5, 5 कौंदर multiply कर दी, 21 x minus 5 x, plus 3 देर आया, minus में, 5 plus है, तो उदर गया, minus में, चीक है, यहां तक, minus करोगे आप, minus करेंगे, क्या हैगा, आपका, 16 x is equal to, 5 में से 3 गया, तो क्या बचेगा, 2, x is equal to 2 by 16, 21 जा, 28 जा, क्या answer आगे आपका, 1 by 8, किसकी value निकालनी थी, x की value निकालनी थी, वो आगी आपकी, 1 by 8, next आपका, last question है, 5th question है आपका, क्या केतना है, 5th question, solve the x, x की value निकालनी है, 3, 2 x plus 1 is equal to 5, 7 x minus 2, यही है, पहले अंदर multiply करू, अंदर multiply करी, 3 to the 6 x, plus में 3 बन्जा 3, is equal to 5, multiply 7, 35 x, minus 5 to the 10, variable जो है, उनको एक साइड ले आओ, क्या जाएगा, 6 x minus 35 x, is equal to minus 10, और plus यहाँ जाएगा तो, minus का 3, minus करू, minus करेंगे, minus करोगे तो क्या जाएगा, 29, और plus minus minus sign किसका बड़ेगा, बड़े के आगे क्या है, minus, minus minus plus, पर sign किसका, minus का, है ना, minus से minus, cancel, x is equal to 13 by 29, x की value क्या होगी, 13 by 29, clear है यहाँ तक?